passage बनाने का बहुत ही बेहतरीन फॉर्मेट इस वीडियो में आपको सिखाने वाले हैं, जिसे आप ट्रिक भी बोल सकते हैं। जो आपको फॉर्मेट अभी आपको बताने वाले हैं, उस फॉर्मेट से अगर आप बनाते हैं तो दुनिया का कोई भी पैसेज को आप बहुत ही इजीली तरीका से और बहुत ही आसानी से आप बना लीजिएगा और बहुत ही कम समय में। जो अभी आपको फॉर्मेट बताने वाले हैं, देखिए जब भी आप पैसेज को बनाइएगा तो एक बातें को आपको याद रखना है, बस एक बात को याद रखिए, दुनिया के कोई भी पैसेज को आप बनाइएगा देखिएगा बहुत ही कम समय में बहुत ही इजीली तरीका से आप बना लीजिएगा। एक बातें को आपको याद रखना है, कौन वह बात है अभी आपको बताने वाले हैं। देखिए जब भी आप पैसेज को सॉल्व कीजिएगा यानी बनाइएगा तो एक बात को आपको याद रखना है। क्या वह बात है कि देखिए पैसेज को बनाते समय ना पैसेज को पढ़ना है आपको और ना उसका जो यहाँ पे क्वेश्चन दिया रहता है ना उसको नहीं आपको पढ़ना है। क्या क्या कि देखिए जब भी आप पैसेज बनाइएगा तो उसमें देखिए ना पैसे, एक बात आपको याद रखना, बस यही बात को आपको दिमाग में बैठा लीजिए कि पैसेज जब भी आप बनाइएगा ना तो एक एक बात को यानी याद रखना है आपको, कभी भी आपको पैसेज को नहीं पढ़ना है ना इसके क्वेश्चन को भी नहीं पढ़ना है, यानी किसी भी हाल में ना पैसेज पढ़ना है ना क्वेश्चन पढ़ना है। तो करना क्या है आप ये पूछिएगा ना तो अभी आपको बताने वाले हैं, ठीक है। बस ये आप दिमाग में बैठा लिए ना कि पैसेज को किसी भी हाल में नहीं पढ़ना है ना इसका क्वेश्चन को भी नहीं पढ़ना है। तो करना क्या है भाई, तो देखिए करना क्या है, यहाँ पे देखिए पैसेज का आंसर आप लिख रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए कि ये कोई भी एच यहाँ पे है, ठीक है, आप अपने कॉपी में यानी अपने एग्जाम में पैसेज बना रहे हैं तो यहाँ पे मान लीजिए कि एच है ना, तो एच ऐसे लिखिए और उसको आंसर ऐसे लिखिए, ठीक है। एक का यानी एच का यहाँ पे मान लीजिए कि एक हो गया ना, तो यहाँ पे एक डाल के ऐसे आंसर आप लिखिए। क्या लिखिए, तो यहाँ पे देखिए पैसेज को नहीं पढ़ना है ना क्वेश्चनों को नहीं पढ़ना है, एक लिखिए और उस पर से एच का एक हो गया तो एक डालिए। अब, अब इसका आंसर लिखिए, कैसे लिखिएगा देखिए सबसे पहले क्वेश्चन में देखिएगा कौन कौन मेन वर्ड है, मेन वर्ड को पहले आप छांटिएगा, यानी मेन वर्ड के मतलब क्या हुआ कि कौन इसमें फेमस वर्ड है, उसी फेमस वर्ड को उठाइएगा, यानी उसको यानी आपको पहले देखिए इसमें देखिएगा पहला नंबर क्वेश्चन आप लिख रहे हैं ना, इसका आंसर आप लिख रहे हैं, तो इसमें अब देखिएगा कौन कौन मेन वर्ड है, यानी इस मेन वर्ड के मतलब कि कौन फेमस वर्ड है। जैसे कि देखिए हु इज है, तो हु तो इसमें खोजिएगा तो बहुत सारा मिल जाएगा हु, तो ये मेन वर्ड नहीं हुआ। इज भी खोजिएगा तो बहुत सारा मिल जाएगा, ये भी मेन नहीं हुआ। ये देखिए नोन, ये फेमस वर्ड है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है या इसको आपको ऐसे घेर देना है। ये आपको ये फेमस वर्ड है, इसको आपको थोड़ा सा ऐसे आपको ऐसे हेडलाइन ऐसे कर देना है, इसको आपको ध्यान में रख लेना है। एज या दे, ये भी कोई फेमस वर्ड नहीं है, लेकिन ये दोनों फेमस वर्ड है कि शेक्सपियर और इंडिया, ये जो दोनों वर्ड है ना ये बहुत ही फेमस वर्ड है। बस आपको करना क्या है कि इसको शेक्सपियर को, इंडिया को और इसमें नोन को, बस यही तीनों वर्ड को इसमें अब आपको खोजना है। पैसेज को किसी भी हाल में नहीं पढ़ना है ना क्वेश्चन को भी नहीं पढ़ना है। एक नंबर इसका डायरेक्ट आप आंसर लिखिए और लिखने के बाद इसमें पहिलका में आप क्वेश्चन में देखिए कौन कौन इसमें मेन वर्ड है, तो ये मेन वर्ड है, ये मेन वर्ड है, ये मेन वर्ड है।
अब ये तीनों में से इसमें आप खोजिएगा, एक नंबर क्वेश्चन लिख रहे हैं ना, एक नंबर क्वेश्चन का आंसर तो आप शुरू से खोजिएगा, यही तीनों वर्ड को इसमें खोजिएगा, फटाक देना आपको मिल जाएगा। जहां पे ये तीनों वर्ड मिलेगा वहीं से इसका आंसर हो जाएगा। कैसे होगा इसका आंसर, तो देखिए इसमें नॉन शेक्सपियर इंडियन इंडिया, इसको आप तीनों को खोजिए। तो देखिए अब इसमें देखिए यहाँ पे देखिए ये मिल गया नॉन शेक्सपियर और इंडिया, ये तीनों वर्ड यहाँ पे मिल गया ना, तो हाँ इसका आंसर यहाँ पर मिल गया, ठीक है। आप ये करते ना काम के यहाँ पे पहले इसको पढ़ते तो अब इसको आंसर ऐसे क्वेश्चन को देखते तब ऐसे खोज, तो बहुत ज्यादा आपको समय लग जाता है। लेकिन आपको क्या बोले हैं, बहुत ही कम समय में बना लीजिएगा। क्या है कि देखिए किसी भी हाल में पैसेज को नहीं पढ़ना है, तो ये ना क्वेश्चन को पढ़ना है, करना क्या है कि इसमें जो क्वेश्चन दिया होगा ना उसी क्वेश्चन में मेन मेन वर्ड को खोजिएगा कि इसमें मेन मेन वर्ड कौन है। ये तीनों है ना, तो यही तीनों को अब पैसेज में आपको खोजना है, यहाँ में खोजना है कि कहाँ पे है। तो यहाँ पे ये तीनों मिल गया ना, तो यहाँ पे देखिए बिंदु जैसा यहाँ पे है ना, यहाँ पे ऐसे बिंदु जैसा है ना, तो बस यहीं तक इसका आंसर होगा। अब शुरू से आ जाइएगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका आंसर हो जाएगा। एक नंबर क्वेश्चन का आंसर यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक हो जाएगा। जहां पर ऐसे बिंदु जैसा रहेगा ना वहां तक इसका आंसर होगा, यानी वहां पर इसका अंत हो जाएगा, यानी वहां तक इसका आंसर होगा। तो यहाँ पे बिंदु जैसा है ना, तो यहाँ तक इसका आंसर हो जाएगा। तो अभी आपको देखिए जब भी आप पैसेज बनाइएगा तो यही बात को फॉलो कीजिएगा, ठीक है, कि जहां पर यहाँ पे बिंदु जैसा है ना तो यहाँ तक इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिएगा जहां पर ऐसे बिंदु जैसा है ना, यहाँ पे बिंदु जैसा है ना, यहाँ पे, तो यहाँ तक इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आंसर खोजने का भी तरीका बता दिए और कहाँ तक इसका आंसर होगा ये भी आपको बता दिए। अब देखिए यही ट्रिक से दूसरा का नंबर भी आप बनाइएगा। फिर आपको यहाँ पे एच था ना, ये दूसरा का नंबर था ना, तो दूसरा का नंबर ऐसे आप लिखिए, यानी दो ऐसे लिखिए और लिखने के बाद ऐसे आप आंसर स्टार्ट कीजिए, ठीक है। ये नहीं कि क्वेश्चन को पहले इसको पढ़े तब इसको पढ़े, नहीं, ये गलत तरीका है पैसेज बनाने का। जोन फॉर्मेट क्या बोले हैं कि शुरू में बहुत ही बेहतरीन फॉर्मेट सिखाने वाले हैं, तो बेहतरीन ही फॉर्मेट है, ठीक है। ये दो नंबर क्वेश्चन लिखे, दो नंबर का आंसर ऐसे आप डालिए। अब इसका डायरेक्ट आंसर आप लिखिए, कैसे लिखिए जोन अभी आपको बताइए दिए हैं, ठीक है। अब इसमें आपको देखिए क्या करना है, ये इसमें तो पैसेज में ये बहुत सारा हुआ जिसमें बहुत सारा मिल जाएगा। तो क्या इसमें देखिए मैक्स मूलर, हाँ ये दो गो जो है ना वो फेमस वर्ड है, बहुत ही बढ़िया वर्ड है। यही दोनों वर्ड को इसमें अब आपको खोजना है। क्या करना है कि इसमें आपको खोजना है। दो नंबर आप लिख दिए, इसका आंसर आप डायरेक्ट लिखिएगा। यहाँ पे देखिए मैक्स मूलर, अब इसमें खोजिएगा कहाँ पे आए, ठीक है। तो देखिए जब मेन मेन वर्ड को जैसे कि एक नंबर क्वेश्चन हो गया तो एक नंबर क्वेश्चन को आप शुरू से स्टार्ट किए, अब दूसरा का लिख रहे हैं तो इसके थोड़ा सा नीचे से ऐसे ऐसे आप खोजिएगा। ये नहीं कि दूसरा का नंबर का आंसर आप लिख रहे हैं तो नीचे से ऐसे खोजने लगे, नहीं, एक नंबर का आंसर आप लिख रहे हैं तो शुरू से खोजिए, ठीक है। अब दूसरा का नंबर का लिख रहे हैं तो यहाँ से अब देखिएगा कहाँ पे खत्म हुआ था वहां से अब देखिएगा इसका आंसर फटाक फटाक अभी आपको ऐसे आप बनाइएगा तो आपको भेटाएगा, ठीक है। तो मैक्स मूलर है, तो यहाँ पे देखिए मैक्स मूलर कहाँ पे है, यहाँ पे है। देखिए मैक्स मूलर यहाँ पे है ना, फटाक देना मिल गया। तो यहाँ पे देखिए ये बिंदु जैसा यहाँ पे है ना, तो अभी इसके यहाँ आइएगा कहाँ पे ये बिंदु था, यहाँ पे ऐसे आइएगा, देखिए यहाँ पे है कि the poem and drama of Kalidas है, ठीक है। यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका आंसर हो जाएगा दूसरा का नंबर का, ठीक है। ऐसे ही आप पैसेज को बनाइएगा बहुत ही इजीली तरीका से और बहुत ही कम समय में बना लीजिएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देखिए तीसरा का नंबर यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, हु एडोर्नेड, ये देखिए ये जो है ना फेमस वर्ड है, कोट भी फेमस वर्ड है, विक्रम आदित्य भी ये फेमस वर्ड है, ठीक है। यही तीनों वर्ड को इसमें अब आपको खोजना है। क्या करना है कि यही तीनों वर्ड को इसी में आपको खोजना है। ऐसे आप तीन नंबर इसका लिखिए, आंसर लिखिए, सीधा ऐसे डालिए, अब ऐसे लिखिए, ठीक है। ये नहीं कि ऐसे आपको पहले क्वेश्चन ऐसे पढ़े तो अब इसमें ऐसे खोजे, नहीं, इसमें मेन मेन वर्ड को आपको छांट लेना है, यानी मेन मेन वर्ड को ध्यान में आपको रखना है, वही वर्डवा को इसमें आपको खोजना है। जहां पर ये वर्ड इसमें से तीनों में से कोई मिल जाए, अब देखिएगा साथ में तीनों भी मिल जाएगा तो बहुत ही बढ़िया है, नहीं तो तीनों में से कोई एक वर्ड मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा कहाँ पे बिंदु है, उसके डैश में देख लीजिएगा कहाँ तक है, ठीक है, वहां तक इसका आंसर हो जाएगा। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। तो देखिए एंडोर्नेड कोट विक्रम आदित्य, अब देखिएगा कहाँ पे इसमें दिया गया है, ठीक है। ये देखिए ये बहुत बड़ा वर्ड लग रहा है कि विक्रम आदित्य, तो इसी को पहले आप खोजिएगा। हालांकि ये ये भी आपको मिल जाएगा। अगर ये देखिए जोन बारका वर्ड रहेगा ना तो बारका आपको देखने में लगेगा कहाँ पे है, तो वह वर्ड आप खोजिएगा बहुत जल्दी मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे है, कहाँ पे विक्रम आदित्य, देखिए कितना जल्दी जल्दी पैसेज का आंसर मिल रहा है। यहाँ पे एडोर्नेड कोट भी यहाँ पे मिल गया, तो इसका आंसर देखिए यहाँ पर, यहाँ पे डैश है ना, तो यहाँ से लेकर यहां तक इसका आंसर हो जाएगा। इसी तरह आप पैसेज को बनाइएगा बहुत ही इजीली तरीका से, बहुत ही कम समय में आप बना लीजिएगा। क्या कीजिएगा, फिर से एक बार रिपीट कर दे कि कभी भी आपको पैसेज को नहीं पढ़ना है, नहीं क्वेश्चन को भी नहीं पढ़ना है। इसमें जो क्वेश्चन में जो मेन मेन वर्ड दिया होगा उसको ध्यान में रखकर पैसेज में आपको खोजना है। इसमें मेन मेन जो वर्ड रहेगा जिसका आंसर आप लिख रहे हैं उस क्वेश्चन का आंसर, यानी इसका, तो इसमें आपको अब इसका आंसर लिख रहे हैं तो इसमें देखिए ये मेन वर्ड है, ये मेन वर्ड है, ये दोनों को ध्यान में रखकर इसमें आपको खोजना है। बहुत ही इजीली तरीका से, बहुत ही आसानी से उसका आंसर मिल जाएगा। आराम से आप आंसर लिख लीजिएगा, बहुत ही कम समय में इस तरीका से आप पैसेज को बना लीजिएगा, ठीक है। अगर English में थोड़ा बहुत अच्छे हैं, यानी लगता है कि इसका हम मीनिंग निकाल सकते हैं, इसका मतलब हम जान सकते हैं, ठीक है, कि इसका मतलब ये क्या कह रहा है, तो आप अपने मर्जी से लिखिएगा, यानी आपको अपने तरीका से आपको पैसेज को बनाना है। अगर आप नहीं जानते हैं तो जो अभी आपको तरीका बताए हैं उसी तरीका से आपको बनाना है। बहुत ही कम समय में आप पैसेज को, कोई भी पैसेज को बनाइएगा बहुत ही इजीली तरीका से आप बना लीजिएगा, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो कमेंट में जरूर बताइएगा। और मैथ का टेंशन आपको पूरा जड़ से आपको खत्म कर दिया है। मैथ के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है ना, उसका टेंशन ही आपको पूरा खत्म कर दिया है। कैसे खत्म किए हैं, क्योंकि देखिए जितना भी आपके एग्जाम में मैथ का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है ना, कोई भी पूछे आप बहुत ही इजीली तरीका से बहुत ही कम समय दो से तीन सेकेंड में आप कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को बना लीजिएगा, ठीक है। उसका बहुत सारा आपको ट्रिक आपको सिखा चुके हैं। इस वीडियो का प्लेलिस्ट होगा, उस प्लेलिस्ट को एक बार चेक कीजिएगा, सारा वीडियो मिल जाएगा, वहां से सब वीडियो देखकर मैथ का टेंशन आपको खत्म कर लीजिएगा, ठीक है। मैथ का टेंशन आपको खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जरूर से जरूर आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में।